साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। अपने देश में दो चीजें ऐसी हैं जो कब हो जाएं पता ही नहीं चलता। धार्मिक भावनाओं को ठेस कब पहुंच जाए किसी के ये नहीं पता चलता, कोर्ट की अवमानना कब हो जाए ये भी नहीं पता चलता। इसलिए अर्णव गोस्वामी को जमानत देने के मामले में जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था उसमें सधी हुई प्रतिक्रिया दी थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की अवमानना कभी भी हो सकती है। हालांकि मैं तो बच गया, लेकिन stand up comedian Kunal Kamra नहीं बच पाए। उन पर कोर्ट की अवमानना का मामला अब चलाया जाएगा, वो भी देश के अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल की अनुमति से। सवाल ये उठता है कि कुणाल कामरा ने ऐसी कौन सी बात कह दी जिससे सुप्रीम कोर्ट को तकलीफ हो गई। तो अगर आप शॉर्ट में समझें तो कुणाल कामरा ने सुप्रीम कोर्ट की अवमानना नहीं की है, बल्कि एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट की मौज ही ले ली है। अब आप कहेंगे क्यों? इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अर्णव गोस्वामी के मामले में जो कुछ भी कहा वो एक तरीके से न्याय की मौज लेने जैसा था। अब कहेंगे क्यों, तो ये भी आपको विस्तार से समझा देता हूं, लेकिन पहले समझने की जरूरत यह है कि लोगों का विरोध इस बात पे कतई नहीं है कि आपने अर्णव गोस्वामी को जमानत क्यों दे दी। लोगों का विरोध इस बात को लेकर के है कि जिस दिन सुप्रीम कोर्ट में छुट्टी थी उस दिन सुनवाई कैसे कर ली। इतने सारे मामले लंबित होने के बाद अर्णव गोस्वामी जब जब याचिका डालता है तब तब उसकी याचिका को सुनवाई के लिए लिस्टिंग कैसे कर लिया जाता है, मतलब तुरंत सुनवाई कैसे हो जाती है। तीसरा, लोगों का सवाल इस बात को लेकर के था कि चुनिंदा एडवोकेट्स की याचिकाओं को तुरंत सुनवाई के लिए ले लिया जाता है, बाकी ऐसे एडवोकेट्स जिनके नाम बहुत ज़्यादा चर्चित नहीं है, बहुत ज़्यादा पैसे वाले नहीं हैं, बहुत ज़्यादा रुतबे वाले नहीं हैं, सरकार में जिनका बहुत ज़्यादा दखल नहीं है, उनके केस कैसे पेंडिंग बने रहते हैं। इसके अलावा लोगों को जो सबसे ज़्यादा आपत्ति थी वो ये थी कि जमानत देते हुए जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने जो ज्ञान दिया है वो ज्ञान क्या वास्तव में संवैधानिक परिधि में आता है। उन्होंने महाराष्ट्र सरकार को भी सुनाया, महाराष्ट्र पुलिस को भी सुनाया, और तो और ये बताने की कोशिश की कि आपको अगर अगड़म गोस्वामी, माफ करिएगा अर्णव गोस्वामी की कोई बात पसंद नहीं आती है तो आप टीवी ही मत देखिए। उन्होंने ज्ञान देते हुए कहा कि सरकार को टीवी पर ताना मानने को मानने वालों को अनदेखा कर देना चाहिए। मैं पूछना चाहता हूं जस्टिस साहब से कि क्या जो आपने कमेंट किया ये व्यक्तिगत तौर पर किया या संवैधानिक और कानूनी तौर पर? इसलिए क्योंकि अगर आप ऐसा कहते हैं तो आप कुणाल कामरा ने जो कुछ लिखा था ट्विटर पर उसको इग्नोर कर देते। आप ही तो कह रहे हैं कि बात पसंद ना आए तो इग्नोर करके आगे बढ़ जाओ, तो माननीय उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय की अवमानना कैसे हो जाती है?
आप इग्नोर करिए और आगे बढ़ जाइए। मानहानि का दावा लोग क्यों ठोकते हैं? इग्नोर करें और आगे बढ़ जाएं। गाली गलौज की लोग शिकायत क्यों करते हैं, एफआईआर दर्ज क्यों कराते हैं? इग्नोर करिए, आगे बढ़ जाइए। भद्दे इशारे जो महिलाओं के प्रति कमेंट किए जाते हैं उन पर महिलाएं क्यों एफआईआर दर्ज करवाती हैं, क्यों कोर्ट तक पहुंचती हैं? इग्नोर करें और आगे बढ़ जाएं। किसी को कोई अगर धमकी दे रहा है वो भी इग्नोर करे और आगे बढ़ जाए। मतलब कि आपने न्याय की पूरी परिभाषा ही बदल करके रख दी। अगर कोई व्यक्ति किसी चुनी हुई सरकार के मुखिया को, चाहे वो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हों, चाहे वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हों या सोनिया गांधी, राहुल गांधी, विपक्ष के नेता ही सही, लेकिन मिनिमम इज्जत और सम्मान लोकतंत्र में सभी नेताओं का होना चाहिए। अर्णब गोस्वामी द्वारा किसी भी नेता से सवाल पूछे जाने पर किसी को ऐतराज नहीं है, लेकिन अर्णब गोस्वामी अगर इतने ही निष्पक्ष और निर्भीक पत्रकार हैं तो मोदी सरकार से या भारतीय जनता पार्टी की किसी भी सरकार के मुख्यमंत्री से इसी अंदाज में जरा बात करके देखें, हैं उद्धव ठाकरे, कौन हो तुम? वो व्यक्ति सीधे सीधे चुनी हुई सरकार के एक मुखिया को, भूपेश बघेल को चमचा तक करार दे देता है अपने टीवी स्टूडियो में बैठ करके। तो सुप्रीम कोर्ट के माननीय जज साहब से मैं निवेदन करना चाहता हूं, जिन्होंने टिप्पणी की थी कि हम विनाश के रास्ते पर चल रहे हैं, उनसे मेरा अनुरोध था कि अगर आप इस पूरे मामले पर महाराष्ट्र सरकार और महाराष्ट्र पुलिस को कटघरे में खड़ा कर रहे थे तो जरा अर्णब गोस्वामी की बदतमीजी पर भी कुछ बोल देते। उन्होंने अपनी टिप्पणी में कहा, हम एक संवैधानिक न्यायालय के रूप में व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा नहीं करेंगे तो कौन करेगा? अगर कोई राज्य किसी व्यक्ति को जानबूझकर टारगेट करता है तो मजबूत संदेश देने की जरूरत है, बिल्कुल जरूरत है, लेकिन सभी मामलों में जरूरत है। कई उदाहरण मैंने बताए, तमाम सारे पत्रकार भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता पर सवाल उठाने को लेकर के जेल में ठूंस दिए जाते हैं। यहां तक कि जिस तरह के मामले में अर्णब गोस्वामी को आपने जमानत दे दी, हरीश साल्वे ने तर्क ये दिया कि उनकी वजह से किसी ने सुसाइड कर लिया, यह भी प्रूफ कैसे हुआ। उसी तरह का मामला एक उत्तर प्रदेश का बता देता हूं। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रदेश प्रवक्ता हैं अनूप पटेल, तकरीबन 100 दिन से ऊपर हो गए हैं, वो अभी भी जेल में हैं। तो जिस तरीके से हरीश साल्वे कह रहे थे कि ना वो कोई आतंकवादी हैं, ना ही वो कोई मुजरिम है, तो मैं भी पूछना चाहता हूं कि आखिर अनूप पटेल को उत्तर प्रदेश का हाईकोर्ट जमानत क्यों नहीं दे रहा है? अनूप पटेल पर भी इसी तरह का आरोप है कि राज्य सरकार ने कहा कि एक महिला ने आत्मदाह करने की जो कोशिश की थी उसमें अनूप पटेल ने उनको भड़काया था, यानी कि भड़काने के एक मामले को लेकर के आप 100 दिन से ज्यादा किसी को जेल में रखते हैं।
जमानत नहीं देते हैं। उसी तरह के दूसरे मामले में, अर्णब गोस्वामी के मामले में तुरंत तुरंत सुनवाई होती है, जमानत भी दे दी जाती है और सरकार को बड़े-बड़े लंबे चौड़े ज्ञान भी दिए जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में बैठे साक्षात भगवानों से निवेदन करना चाहता हूं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की इतनी ही चिंता है तो कुणाल कामरा पर कोर्ट की अवमानना का मुकदमा क्यों चलाएंगे साहब? आप ही दो दिन पहले अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात कर रहे थे, जब बात खुद पे आई तो कोर्ट की अवमानना चलाने लगे। वैसे कुणाल कामरा ने कोई मौका नहीं छोड़ा था, मौज पूरे तरीके से ली थी, लेकिन पूरे मुद्दों के साथ ली थी। उनके कमेंट्स जो उन्होंने इंग्लिश में किए हैं, हिंदी में पढ़ देता हूं। उन्होंने कहा, इसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहा जाए या भविष्य की राज्यसभा सीट का कंटेम्प्ट यानी कि अवमानना। बिल्कुल ठीक कमेंट किया, क्यों नहीं करना चाहिए। इससे पहले जस्टिस रंजन गोगोई देखे गए हैं कि लगातार सरकार के पक्ष में तमाम सारे फैसले सुनाते चले गए और रिटायरमेंट होते ही सीधे-सीधे राज्यसभा की कुर्सी तक पहुंच गए। दूसरा कमेंट उन्होंने किया, यदि आपको मेरा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट देखना पसंद नहीं है तो इसे मत देखो, सुप्रीम कोर्ट से ही मैंने प्रेरणा ली है। सुप्रीम कोर्ट इस देश का सबसे बड़ा मजाक बन चुका है। इसके अलावा उन्होंने सबसे बड़ी जो टिप्पणी की वो ये कि उन्होंने एक तस्वीर शेयर की, सुप्रीम कोर्ट को भगवा कलर से रंगा हुआ दिखाया, तिरंगे झंडे की जगह आगे भारतीय जनता पार्टी का झंडा दिखा दिया। ये पहला मौका नहीं है, कुणाल कामरा अकेले व्यक्ति नहीं है। कुणाल कामरा ने खुला हुआ पत्र के के वेणुगोपाल को, अटॉर्नी जनरल को और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी लिखते हुए तमाम सारे पहलुओं पर सवाल उठाए हैं। उनके समर्थन में आते हुए वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत भूषण, जिन पर कुछ दिन पहले कोर्ट ने अवमानना का मामला चलाया था, लेकिन इतनी भद्द पिट गई थी कि एक रुपए का जुर्माना लगाया था, उन्होंने ट्वीट किया कुणाल कामरा के समर्थन में, 370 हेबियस कॉर्पस इलेक्टोरल बॉन्ड्स जैसे मामले कई महीनों तक सूचीबद्ध नहीं होते, तो अर्णब गोस्वामी की याचिका घंटों में सूचीबद्ध कैसे हो जाती है? क्या वो सुपर सिटीजन हैं? इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष दुष्यंत दवे महत्वपूर्ण मामला उठाते हुए कहते हैं कि जमानत और सुनवाई का हक ऐसे सैकड़ों लोगों को नहीं दिया जा रहा है जो सत्ता के करीब नहीं हैं, गरीब हैं, कम रसूख वाले हैं या जो अलग-अलग आंदोलनों के जरिए लोगों की आवाज़ उठा रहे हैं, चाहे ये उनके लिए जिंदगी और मौत का सवाल हो।
एक और महत्वपूर्ण सवाल वो उठाते हैं कि कुछ रसूखदार वकीलों के मामले जल्दी लिस्ट हो जाते हैं, बाकी को कई कई महीनों तक इंतजार करना पड़ता है। हाल फिलहाल के दिनों में सुप्रीम कोर्ट पर लोगों का भरोसा जितना कम हुआ है उतना कभी नहीं होता था। लगातार सुप्रीम कोर्ट पर जातिवाद, भाई भतीजावाद के आरोप इसलिए भी लगते रहे क्योंकि वहां पर सुप्रीम पोजीशन पर पहुंचने वाला व्यक्ति जरूरी नहीं कि कोई बेहद महत्वपूर्ण एग्जाम पास करके आया हो, वो अधिवक्ता रहा हो, गेटिंग सेटिंग का खेल करके वहां पहुंच जाते हैं। ऐसे आरोप इन लोगों पर लगातार उठते रहे। इससे पहले हाईकोर्ट के जस्टिस रहे जस्टिस रंगनाथ पांडे ने सीधे सीधे आरोप लगाया था कि कोलोजियम सिस्टम भाई भतीजावाद और जातिवाद से पूरी तरीके से परिपूर्ण है। जस्टिस कर्णन, जिनको जेल भेज दिया था, उन्होंने भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए कहा था कि ऊंची जाति के जज अपनी न्यायिक शक्तियों का दुरुपयोग कर रहे हैं। रिटायरमेंट के दिन सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस दीपक गुप्ता ने कहा था कि अमीरों की मुट्ठी में कैद हो गई है कानून और न्याय व्यवस्था। जस्टिस चेलमेश्वर, रंजन गोगोई खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठे थे, बाद में किस तरह से हो गए टिप्पणी नहीं करूंगा, आपको पता है। जस्टिस मदन लोकुर, जस्टिस कुरियन जोसेफ, आजादी के बाद पहली बार चार जजेस सुप्रीम कोर्ट के बाहर निकल करके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जस्टिस दीपक मिश्रा पर आरोप लगाए, यहां तक कहा कि कुछ खास मामले जो सरकार से जुड़े हुए हैं उनको खास जजेस के पास भेजा जा रहा है। मतलब स्पष्ट है कि लोगों की जागरूकता का पैमाना अगर बढ़ रहा है तो स्वाभाविक तौर पर न्यायपालिका पर भी सवाल उठाने का अधिकार उनको मिलना चाहिए। अगर तमाम सारे जस्टिस लोग बैठ करके तय करते हैं कि लोगों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के दायरे में, उनकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के दायरे में आता है या नहीं आता है, तो उनको भी अपनी आलोचना सुनने की आदत होनी चाहिए। खुद को इन सारी चीजों से परे रख करके आप इंसाफ के तराजू पर किसी बात को कैसे परख सकते हैं। इस पूरे मामले को अगर आप देखते हैं तो कुणाल कामरा ने सामान्य मौज नहीं ली है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने फंसा दिया है। अवमानना की बात सामने आने के बाद उन्होंने स्पष्ट कर दिया, न वकील, न माफी, न जुर्माना, न वक्त की बर्बादी। मतलब उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि जो मैंने कहा था मैं अपने स्टैंड पर अभी भी कायम हूं। और उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि नोटबंदी का मामला रहा हो या जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा समाप्त करने का मामला, इलेक्टोरल बॉन्ड के मामले, ये तमाम सारे मामले लंबित रहने के बाद अचानक से कुछ लोगों के मामले कैसे इतने हाई प्रोफाइल बन जाते हैं कि छुट्टियों के दिन भी उनको सुनना मजबूरी हो जाती है। उनका ये आरोप इसलिए सही प्रतीत होता है क्योंकि एक आंकड़ा बताता है कि 1 नवंबर 2020 तक अकेले सुप्रीम कोर्ट में तिरसठ हजार छह सौ तिरानवे मामले लंबित हैं।
देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए, तभी हम कह पाएंगे जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।